फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे princess cut blouse और इसे हम बनाएंगे 28 साइज़ का। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली हमने वन मीटर और Main Fabric हमने यहाँ पर 80 cm लिया है। तो बैक पार्ट में हम डिज़ाइन बनाएंगे तो उसके लिए हमें इसे पहले पेपर पर कट करना है। तो blouse की टोटल लेंथ हमें ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच रखनी है, वन इंच इसमें प्लस करना है मार्जिन के लिए, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच ली है। इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। बोट नेक के अकॉर्डिंग हम इसे बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आर्महोल जो है हमारा, शोल्डर है हमारे सिक्स इंच, आर्महोल लेना है फाइव पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, ट्वेंटी एट का फोर्थ पार्ट सेवन इंच और टू इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी ट्वेंटी फोर, उसका फोर्थ पार्ट लेना है सिक्स इंच, टू इंच लेना है मार्जिन के लिए, वन इंच लेना है बैक टक्स के लिए। और यहाँ से हमें लाइन को ड्रॉ कर लेना है। वन इंच से हमें आर्महोल की साइड गोलाई देनी है। साइड से इसे कट करेंगे। तो देखिए कट हमने इसे कर लिया है और अब यहाँ पर हमें नेक की विड्थ लेनी है थ्री इंच पर। देखिए जो थ्री इंच पर मार्किंग की वहाँ पर कट लगा लेना है दोनों ही साइड पर और इसे इस तरीके से ओपन कर लेना है। अब देखिए जहाँ से हम नेक की विड्थ, नेक की जो लेंथ है वो ले रहे हैं टू पॉइंट फाइव इंच। तो इस तरीके से हमें स्ट्रेट में मार्किंग करनी है। तो देखिए लाइन को हमने ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। ये देखिए बॉक्स बना लिया। यहाँ से हमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। तो राउंड शेप हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। और अब देखिए सेंटर से हमें यहाँ पर, ये सेंटर है, सेंटर से हमें यहाँ पे थ्री इंच पर मार्किंग करनी है। थ्री इंच पर मार्किंग की और यहाँ पे इन दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे शेप देना है। तो पहले हम यहाँ पर डॉट डॉट करते हुए शेप देंगे और फिर हम इसे डार्क करेंगे। तो देखिए पहले आप इसे डॉट डॉट करके रख दीजिए, अगर हमारे थोड़ा सा मिस्टेक होता है तो हम उसे यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक। और देखिए यहाँ पर हम वन इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से हमें इसमें शेप देना है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर भी हमें डॉट डॉट कर कर शेप देना है और इसे अब हमें डार्क कर लेना है। तो देखिए इसे हमने डार्क कर लिया और अब इसे हम कट करेंगे।
तो देखिए इसे हमने यहाँ पर कट कर लिया है और Lining Fabric पर हम इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने फ्रंट पार्ट जो था उसकी लेंथ हमने 13.5 इंच रखी है। शोल्डर लिया हमने यहाँ पर सिक्स इंच, आर्मोल लिया है 5.5 इंच, यहाँ पे चेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया सेवन इंच, फ्रंट पार्ट है 2.5 इंच एक्स्ट्रा लिया मार्जिन के लिए। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की और नीचे की साइड से सिर्फ हमने यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। छोटा साइज़ है इसलिए हमने यहाँ पर हाफ इंच लिया है। अब princess cut की मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। यहाँ से भी हमें 3.5 इंच लेना है। टक्स पॉइंट लेंगे हम इसमें 9.5 इंच पर और इसे हम पैड वाला बनाएंगे, पैड लगाएंगे हम इसमें। इस तरीके से princess cut का शेप देना है। टक्स की मार्किंग करेंगे तो देखिए फ्रंट में हुक करेंगे तो हमें वन साइड से ही इस पर मार्किंग करनी है। तो जो विड्थ में हमने इसे वन इंच लिया है, लेंथ में हमने इसे टू इंच लेकर इसे कट कर लेना है। अब देखिए ये बैक पार्ट को हमने इस तरीके से कट किया। पेपर को हमें इस तरीके से रखना है यहाँ पर और ये वाला पार्ट भी हम इस तरीके से रखेंगे और इसे कट करेंगे। तो पहले हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो देखिए पहले हमें इसकी एज it is marking करनी है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसकी मार्किंग की है। अब देखिए इस पार्ट को एज it is लिया है हमने यहाँ पे और इसमें हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया, यहाँ से भी हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया, बाकी का हमने एज it is cut किया है। अब इसे Main Fabric पर कट करेंगे। तो देखिए Main Fabric पर इस तरीके से इसे कट किया, फ्रंट पार्ट कट कर लिया। आर्म होल को मेज़र करना है, हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ देना है। तो देखिए जो आर्म होल है वो हमारा एट इंच आ रहा है। तो अब इसमें हम कट करेंगे इसे। तो स्लीव्स की जो टोटल लेंथ हमें नाइन इंच रखनी है, वन इंच प्लस किया मार्जिन के लिए, टेन इंच लिया, आर्म होल था एट इंच, एट इंच लिया, थ्री पॉइंट फाइव इंच पर स्लीव्स को डाउन किया है। और देखिए स्लीव्स राउंड है हमारा यहाँ पर टेन इंच, तो उसका हाफ लेना है five inch, two inch plus करना है मार्जिन के लिए। यहाँ से हमें लाइन को ड्रॉ कर लेना है, इसे कट करेंगे। टू पार्ट्स में हमें यहाँ पर फ्रंट के लिए कट करना है एक्स्ट्रा। तो इस तरीके से हमें इसे कट करना है।
तो कटिंग हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है और अब हम stitching करेंगे। तो देखिए पहले हमें यहाँ पे फ्रंट पार्ट को स्टिच करना है। तो जो हमारा Main Fabric है उसे रॉन्ग साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है। तो देखिए स्टिच हमने यहाँ पर कर लिया। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और साइड का जो पार्ट है वो भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं और इस पार्ट को भी स्टिच कर लिया है। फोल्ड करते हुए नेक की विड्थ हम यहाँ पर थ्री इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ यहाँ पर मैं फोर इंच ले रही हूँ। इस तरीके से हमें एक बॉक्स बनाना है और इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। कट करेंगे इसे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा शेप दे दिया है इसमें और सेंटर से भी इसे कट करना है आई हुक की पट्टी लगाने के लिए। तो जो ओपन साइड है उसे हम स्टिच करेंगे। अब देखिए जो princess cut कट किया था उसे हमें यहाँ पर इस तरीके से स्टिच कर लेना है। दूसरा पार्ट भी हम स्टिच करेंगे, पैड लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने Lining Fabric की एक बॉडी और कट की है कफ लगाने के लिए। यहाँ पे 9.5 इंच पर हमें मार्किंग करनी है इस तरीके से। और यहाँ पर ये pad को, pad का सेंटर लेना है हमें। इस तरीके से फोल्ड करते हुए सेंटर पे एक मार्किंग करेंगे और जो pad है उसे हम इस तरीके से सेंटर को रखते हुए स्टिच करेंगे। सेंटर से ही हमें स्टिच करना है। तो देखिए जब भी हमें pad लगाना होता है तो हमें लाइनिंग के टू, टू पार्ट्स यहाँ पे कट करने होते हैं। एक जो हम Main Fabric के साथ स्टिच करते हैं और एक जिसमें हम पफ को स्टिच करते हैं। अब देखिए जो Main Fabric है उसे हमें यहाँ पर इस तरीके से चारों साइड से स्टिच करना है। तो देखिए हमने यहाँ पे फिनिशिंग के साथ इसे स्टिच कर लिया है। नीचे के साइड इसमें पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए दूसरे साइड भी इसी तरीके से पट्टी को लगाएंगे और यहाँ पर अब हम हुक की पट्टी लगाएंगे। तो डबल करते हुए इस तरीके से इसे स्टिच करना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है और एक स्टिच हमें पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर हुक की पट्टी कंप्लीट कर ली है और अब हम आई की पट्टी लगाएंगे।
इसको विड्थ में हमने 2.5 इंच लिया है, नीचे के साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है इसे फोल्ड करने के लिए। तो देखिए पहले हमें इस तरीके से स्टिच करना है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है उसे हम फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर स्टिच करना है। तो हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब दोनों जो पट्टियाँ हैं उनको बराबर पे रख लेना है। कोई भी पार्ट छोटा बड़ा है तो आप उसे बराबर कर ले सकते हैं। हमने यहाँ पर नेक पर पाइपिंग लगाई है और आर्मोल को हमें इस तरीके से कट कर लेना है। तो देखिए हम यहाँ पर जो हम बैक पार्ट में पाइपिंग लगाएंगे सेम उसी तरीके से हमने फ्रंट में लगाई है। तो यहाँ पर जो बैक नेक है हमारा, पेपर पेस्टिंग पर हम इसकी एज it is marking करेंगे इस तरीके से और इसे कट करना है। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हम इसे कट करेंगे। अब देखिए इनको हमने यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर लिया Lining Fabric पर और अब Main Fabric हमें राइट साइड पर रखना है। उसके ऊपर लाइनिंग को रखते हुए हमें यहाँ से जो हमने नेक कट किया था वो हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से नेक को स्टिच कर लिया। पूरे ही नेक पर हमें कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। साइड का जो नेक है उसे भी हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे स्टिच करते हुए और इस पर हमें अच्छे से आयरन कर लेना है और इस पार्ट को भी हम स्टिच करेंगे। तो देखिए किस तरीके से हमें इसे स्टिच करना है। इसमें भी हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके इस पर कट लगा लेना है और इसे भी हमें पलट लेना है। ये देखिए इस पर भी हमें आयरन करना है। तो आयरन कर लिया, साइड से इसे स्टिच कर लिया। अब ये देखिए हमने धागे वाली पाइपिंग यूज़ कर रहे हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ पे जाकर आप इसे देख सकते हैं और बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है। पूरे ही नेक पर इसी तरीके से लगाएंगे इसे। तो देखिए यहाँ पर नेक पर हमने इसे लगा लिया है।
और देखिए जो साइड का पार्ट है उस पर भी हमने इसे लगा लिया है। यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए जो हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था उसे हमें यहाँ पर स्टिच करने के लिए ही लिया था। तो इस तरीके से हमें इसे स्टिच कर लेना है। और देखिए ऊपर का जो पार्ट है वो भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो ऊपर की साइड भी हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था इसे स्टिच करने के लिए, तो इसे भी स्टिच कर लेना है। अब यहाँ पर हमें साइड से एक स्टिच और करना है। अब इसमें हमें बैक टक्स लगाना है। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम यहाँ पर 3.5 इंच रखेंगे। तो 3.5 हमने इसलिए रखी है क्योंकि ये जो हमारा blouse है उसकी लेंथ 12.5 है, कम है, तो इसलिए हमने यहाँ पर 3.5 इंच की टक्स रखी है। नीचे के साइड इसमें पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। अब देखिए यहाँ पर हमने स्लीव्स को लाइनिंग के साथ कट कर लिया है। तो पहले मैंने यहाँ पर लाइनिंग पर इसको कट नहीं किया था, मैंने यहाँ पर लाइनिंग को पे कट कर लिया। इस तरीके से हमें शेप देना है। तो 1.5 इंच हमने इसको लेंथ में लिया, इस तरीके से शेप दिया है। इसे सेंटर से भी कट करना है। देखिए इस तरीके से कट किया। तो देखिए इसे पेपर पेस्टिंग पर हमें कट करना है। तो इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा है और इस तरीके से जो हमारी हमने यहाँ पे शेप दिया था वही शेप में हमें इसे पेपर पेस्टिंग को कट करना है और सेंटर से भी हमें इसे कट करना है। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हम इसे कट करेंगे। सेंटर से भी इसे कट करना है और इसे जो हमारी स्लीव्स है उस पर हमें इसे पेस्ट करना है। तो देखिए पेस्ट कर लिया। Main Fabric को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है। पूरी यहाँ पर जो हमारी गोलाई है वहाँ पर हमें कट लगा लेना है और इसे पलटते हुए आयरन कर लेना है इस पर। स्लीव्स का जो दूसरा पार्ट है वो भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अब हमें पाइपिंग लगानी है। तो इस तरीके से रखते हुए हमें इसे स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया है, दूसरा पार्ट भी इसका स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए एक पट्टी ली है हमने और साइड से इसे स्टिच किया। तो मैंने इसे विड्थ में फाइव इंच लिया था, इसे फोल्ड करते हुए हमने यहाँ पर स्टिच किया। इस साइड से भी स्टिच कर लिया है और इसे अभी हमें पलट लेना है।
तो देखिए इसे हमने पलट लिया है और यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम इसे रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे रखना है और इसे स्टिच करना है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर मैंने ये स्क्वायर पीसेस लिए हैं टू टू इंच के, और ये जो डोरी ली है वो मैंने यहाँ पर रेडीमेड डोरी ली है। इसकी लेंथ मैंने यहाँ पर एट इंच ली है, आठ इंच ली है। इस तरीके से हमने यहाँ पर लटकन को बना लेना है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड भी हमें लटकन को लगा लेना है। दोनों ही लटकन हमने यहाँ पर बना ली है और इस तरीके से हम यहाँ पर इसे टक कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने बैक में और स्लीव्स में जो पाइपिंग लगाई है वही पाइपिंग हमने फ्रंट वाले नेक पर भी लगाई थी। इस तरीके से स्लीव्स भी कंप्लीट हो गई है। शोल्डर को हमें यहाँ पर स्टिच कर लेना है। इस तरीके से हम शोल्डर को स्टिच करेंगे। एक स्टिच हमें बैक साइड पर कर लेना है। तो हमने इसे स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें स्लीव्स को स्टिच करना है। तो देखिए स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था हमने वो हमें फ्रंट में स्टिच करना है और इस तरीके से सेंटर पर रखते हुए हम इसे जो हमारी स्लीव्स है उसको हम लगाएंगे। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने स्लीव्स को लगा लिया है। दूसरी स्लीव्स भी लगानी है। सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से इसे स्टिच करना है।
ये देखिए इस तरीके से हमने स्टिच किया। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे और blouse को उल्टा करते हुए यहाँ पर हम साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमने स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमें फिटिंग लगानी है तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है और यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो देखिए दोनों साइड हमने इस तरीके से मार्किंग कर ली है। स्लीव्स राउंड लेना है हमें फाइव इंच और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पर फिटिंग लगानी है। इसे स्टिच करेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड भी हमें स्टिच करना है। तो फ्रेंड्स हमारा ये princess cut blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.